करनाल के कल्पना चावला मेडिकल कॉलेज और सरकारी अस्पताल में ग्राउंड लेवल पर काम करने वाले कर्मचारियों को N95 mask व सैनिटाइजर वितरित किए गए। आपको बता दें कि N95 mask वितरण अभियान के 8वें दिन समाज सेवी पंकज गाबा, लग्जरी राइड के MD Sumit Garg व doctor Ashwini Kumar neurosurgeon Virk hospital Karnal के सहयोग से मास्क वितरित किए गए हैं। इस मौके पर PMO doctor Ashwini Ahuja मुख्य रूप से उपस्थित रहे। सामान्य अस्पताल में उनके हाथों से आज कर्मचारियों को मास्क बांटकर शुरुआत करवाई गई। उन्होंने इस अभियान की सराहना की और इस सहयोग के लिए सभी का धन्यवाद किया। इस मौके पर डॉक्टर अरविंद संधू ने कर्मचारियों को N95 mask के लाभ बताए। पंकज गाबा ने बताया कि यह अभियान 10 दिन तक चलेगा, जिसमें सभी सफाई कर्मचारी, security guard, ambulance driver, ward boy, चपरासी आदि सभी स्टाफ को मास्क दिए जाएंगे। उन्होंने बताया कि कल्पना चावला मेडिकल कॉलेज में सभी सफाई कर्मचारियों, वार्ड बॉयज, एम्बुलेंस ड्राइवर और सिक्योरिटी गार्ड्स को वितरित किए जा चुके हैं। पंकज गाबा ने कहा कि वैश्विक महामारी कोरोना वायरस ने पूरी दुनिया को चपेट में ले रखा है। इस मौके पर doctor Ashwini Kumar neurosurgeon Virk hospital ने कहा कि सबसे ज्यादा रिस्क कोरोना होने का खतरा आपको होता है। कोरोना महामारी से लड़ने की जंग में आपका सबसे अहम रोल है। डॉक्टर अश्विनी ने कोरोना से बचाव करने के बारे में आवश्यक जानकारी दी। इस मौके पर सुमित गर्ग, डॉक्टर संजय वर्मा, जिला पार्षद सचिन बुढ़नपुर व कमल सैनी मौजूद रहे। करनाल से Samachar Express की रिपोर्ट।
जो हमारे लिए बढ़ चढ़कर भाग ले रहे हैं कि हमें, जैसे पंकज गाबा जी हैं, ये सत्या जी और डॉक्टर अश्विनी है विर्क हॉस्पिटल में,
सुमित गर्ग लग्जरी राइड से।
सुमित गर्ग हैं लग्जरी राइड से, ये लोग जितने भी हैं हॉस्पिटल्स का है या बाकी स्टाफ, उनको अपनी तरफ से N95 जो कि हमारे डेली यूज़ में आते हैं और हैंड सैनिटाइज़र, ये फ्री ऑफ कॉस्ट डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। और ये लोग कोई ये नहीं कर रहे कि हमारे भाई हम बैनर लेके खड़े हैं, हमारी पॉपुलैरिटी हो या वो है, एक समाज सेवा है। और इन्होंने अब तक कोरोना के उसमें 50 करवा दिए, 30 ब्लड डोनेशन कैंप करवाए हैं।
30
30 ब्लड डोनेशन कैंप मायने रखते हैं जो कि कोरोना के उसमें लॉकडाउन के पीरियड में
लॉकडाउन के पीरियड में 700 यूनिट से ज़्यादा इन्होंने डोनेट करवाई हैं।
डॉक्टर संजय भी खड़े हुए हैं, जिनकी की अगुवाई में सारा ब्लड डोनेशन कैंप चलते होते हैं।
और इनका मेन योगदान रहा लॉकडाउन के पीरियड में कि हमने अपने ज़िले की ज़रूरत पूरी की ही, बल्कि आसपास के 10 ज़िलों के भी लोगों को हमने ब्लड दिया जो कहीं जा नहीं पा रहे थे या उनको अपने एरिया में ब्लड नहीं मिल रहा था।
बिल्कुल हम समझ सकते हैं सर, इसमें अब हमारे यहाँ लेबर रूम कल्पना चावला का भी सारा यही था, जितने भी पेशेंट थे,
तो इनका मेन रोल रहा, अहम हिस्सा रहा है।
हाँ जी, बिल्कुल, हाँ उस करते हुए
अगर आप लोग सहयोग नहीं करते तो पता नहीं कितनी जानें जाती।
नहीं सर, बहुत प्रॉब्लम जाती।
रियली बहुत अच्छे एफर्ट्स हैं आप लोगों के लिए।
एक छोटा सा प्रयास था। इसी तरह हम जब से लॉकडाउन लगा तो स्टार्टिंग में जब पता चला भी ब्लड की काफ़ी कमी आ रही है, तो मैंने डॉक्टर संजय वर्मा से संपर्क किया, तो उन्होंने कहा भी वाकई ही ज़रूरत है इस समय में। तो जब हमने आगे देखा तो थैलीसीमिया बच्चों के लिए, जो कि उनको 15 दिन में हर एक महीने में 2 बार चढ़ता है उनको ब्लड। तो आगे मेरे को उस टाइम, उससे पहले थैलीसीमिया का पता भी नहीं था भाई थैलीसीमिया क्या चीज़ है क्या। तो उस टाइम अपने मन में आया भी जितना भी हो पाएगा उससे अधिक करने की कोशिश करेंगे। तो उनके लिए हमने प्रयास किया। वही बात ही, अकेला चला था, कारवां बढ़ता गया। तो 30 कैंपों के, छोटे छोटे 30 कैंपों के माध्यम से हमने, और लगाए सारे हमने हॉस्पिटल में ही, 3-4 हमारे बाहर लगे थे, तो 900 यूनिट हम डोनेट कर चुके हैं अब तक। और ये प्रयास निरंतर जारी रहेगा हमारा। इसी तरह हमने साथ साथ राशन बांटने के साथ साथ ही हमने जितने भी करनाल में जितने भी सफाई कर्मचारी थे, निगम के हों या हुड्डा के हों, 1400 सफाई कर्मचारी थे जिनको हमने मास्क, हाथों में ग्लव्स, मल्टीविटामिन कैप्सूल और विटामिन सी एनर्जी ड्रिंक उनको प्रोवाइड करवाई गई। इसी तरह पुलिस कर्मचारियों को जो दिन रात ड्यूटी दे रहे थे। तो फिर उसके बाद हमने ये देखा भी जो ग्राउंड लेवल पे हॉस्पिटल्स में काम कर रहे हैं तो उनको, उनके लिए N95 mask बड़े ज़रूरी हैं। तो एक छोटा सा प्रयास हमने किया। तो कल्पना चावला में जितना भी ग्राउंड लेवल का स्टाफ था, अराउंड 500-600 वहाँ है। तो 7 दिन हमें लगे, हमने 7 दिन लगातार वहाँ N95 mask वितरित किए। उसके बाद हमने आज से शुरुआत सिविल अस्पताल से की है। तो मैं एक चाहूँगा इनके लिए भी एक जोरदार ताली होनी चाहिए हमारी तरफ से।
हो गई तैयार?
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.